Welcome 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 friends आज इस सर्दी के मौसम में हम बना रहे हैं तिल गुड़ पेड़ा। आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे एक पैन। पैन के अंदर हम लोग लेंगे ये तिल। तिल फ्रेंड्स हम लोग गरम करेंगे। गरम सिर्फ़ इतना करेंगे कि जो एक्स्ट्रा इसमें मॉइस्ट है वो निकल जाए और थोड़ा सा भुन जाए। इसको फ्रेंड्स जलाना नहीं है हमको, सिर्फ़ एक गरम करना है और गरम इस पॉइंट तक करना है कि हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाए। मैं आपको भी दिखाती हूँ कितना हमें कलर इसका चाहिए। बहुत ही धीमी गैस पर इसको चलाते रहना है तिल को, और इतना नहीं चलाना, इतना गरम नहीं करना कि इसका तेल निकल जाए। तिल हमें, देखिए मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ, लाइट ब्राउन से हो जाएँगे। देखिए हमारे तिल ये ये देखिए कलर चेंज हो गया है। बस इसी पॉइंट पे हम गैस बंद करके और इसको एक पहले ठंडा करेंगे। ठंडा कूल डाउन पूरा करना है, देखिए बिल्कुल ठंडा। और थोड़ा सा हम लोग इसको अलग कर लेंगे, कोई टू टेबल स्पून। और इसको हम लोग एक क्रश या एक कहते हैं इसको एक बना लेंगे, इसका एक क्रश कर लेंगे। और फ्रेंड्स इतना नहीं करना इसको क्रश कि इसका मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, इसका ऑयल रिलीज़ नहीं होना चाहिए। एक पेस्ट नहीं चाहिए, एक क्रश चाहिए हल्का सा, बस इतना ही हम लोग करेंगे। और इसको एक अलग बर्तन में निकाल कर रख देंगे। देखिए मैं आपको दिखाना चाह रही हूँ एक बार, ये मैंने निकाल लिया है, मैं आपको दिखाता हूँ बिल्कुल जैसे, हाँ ये देखिए पाउडर फॉर्म में हो जाएगा और बिल्कुल भी इसने तेल को रिलीज़ नहीं किया है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है हमारा, हम लेंगे गुड़, क्योंकि हम इसमें चीनी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, गुड़ लेंगे, वो हम लोग कर लेंगे कद्दूकस। इसको फाइन सा कद्दूकस कर लेंगे, आप काट भी सकते हैं, चॉप भी कर सकते हैं। नेक्स्ट मैंने वही वाला पैन लिया है फ्रेंड्स जिसमें मैंने तिल को भूना था। अब इसमें मैंने लिया है Milk powder. Milk powder भी ले सकते हैं और आजकल मौसम में आया हुआ है मावा, आप वो भी ले सकते हैं। बट ये मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जिनके लिए मावा जिनको मिलना मुश्किल होता है, और ये बहुत इजी Milk powder तो फ्रेंड्स हर जगह मिल जाता है। तो मैंने दूध के साथ मिक्स करके इसको मावा फॉर्म में ले आऊँ, ले आई हूँ। और फ्रेंड्स और जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं ना, ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वो आप चेक कर लीजिएगा। इसको बस हमें मावा फॉर्म में लाना है, एक लिक्विड फॉर्म में लाएँगे। साथ साथ ये हमारा भुन भी रहा है और लिक्विड फॉर्म में भी बन रहा है। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल हमारा लिक्विड फॉर्म में बन जाएगा और भुन भी जाएगा हमारा ये मावा, यानी जो सूखा हमने ड्राई मिल्क लिया था Milk powder. इस तरीके से हमें लेना है। अब गैस से उतार के हम लोग पहले गैस से मतलब मंदी कर देंगे गैस हल्की, और इसके अंदर हम मिला रहे हैं ये गुड़। गुड़ मिलाते मिलाते फ्रेंड्स इसका बिल्कुल जो कंसिस्टेंसी है, गुड़ भी घुल जाएगा इसमें, थोड़ा सा और लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। आप घबराइए मत और गैस को बिल्कुल धीमी धीमी आंच पर और कोशिश कीजिए कि जो लम्स हैं वो सारे आप दबा दबा कर ख़त्म कर दें। बिल्कुल लिक्विड फॉर्म हो जाएगा इसका। गैस हमारी बंद है और उसी गरम पैन पे हम ये प्रोसेस कर रहे हैं। अब ये गैस से नीचे उतार के फ्रेंड्स वही हम लोग इसको ठंडा करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ में जो लम्स हैं फ्रेंड्स वो हम निकाल रहे हैं। साथ में ये डाला है इलायची पाउडर, इलायची दाने का जो पाउडर होता है, ये Dry Fruits हैं। और जो फ्रेंड्स हमने पीस के रखा हुआ था तिल, वो हम एक बारी में पूरा नहीं डालेंगे, हम थोड़ा थोड़ा करके इस वाले घोल में मिक्स करते रहेंगे। ये देखिए एक बार you, use किया है मैंने डाल के, ये दूसरी बार डालूँगी और दूसरी बार भी इसी तरीके से मिक्स करती रहूँगी। और ठंडा तो हो चुका है बट हम लोग इसको और गाढ़ा होने तक ऐसे मिलाते रहेंगे। ये थर्ड टाइम मैंने डाला है तिल का जो पाउडर फॉर्म बनाया था वो भी हम लोग डाल देंगे और इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे और साथ में ठंडा करते रहेंगे। बिल्कुल पूरी तरह इसको फ्रेंड्स बिल्कुल मिक्स कर देना है, सारी चीज़ों को ठंडा कर देंगे अच्छी तरीके से। ये देखिए घुमा घुमा के साइड से निकाल के पैन से अलग कर देना है और एक अच्छी गाढ़ी फॉर्म में आ जाएगा हमारा ये सारा का सारा मिक्सचर। बस थोड़ी सी ये ठंडा करने तक आपको वेट करना पड़ेगा फ्रेंड्स खाने का। अब लास्ट में मैं ये डाल रही हूँ थोड़े से तिल जो बचा के रखे हुए थे, इसको और थोड़ा सा बचा के रखा हुआ है, साथ में और थोड़े से Dry Fruits और मिला दूंगी। और देखिए अब ठंडा होने के कारण ये साइड छोड़ रहा है और गाढ़ा भी होता जा रहा है। बस इसके बाद हम पेड़े बना लेंगे। देखिए हमारे पेड़े कितने मज़ेदार, मुलायम और टेस्टी बने हैं। फ्रेंड्स आप एक बार मेरे तरीके से ये पेड़े बनाइए और खाइए, याद करेंगे आप। Thank you friends, thanks for watching. Aapki Pooja, thank you very much. हमारे पेड़े बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे बने हैं। सर्दियों में एंजॉय कीजिए इन पेड़ों के साथ। Thank you.